हाय गाइज, आज क्लास टेन के रासायनिक अभिक्रिया के चैप्टर से कुछ महत्वपूर्ण MCQ पर चर्चा कर रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं क्या लिखा लिखा है रासायनिक अभिक्रियाओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार, यानी रासायनिक रिएक्शन जो होता है उस कथन पर हम लोग विचार करेंगे, क्या ये कथन सत्य है या गलत है। ठीक है, तो फर्स्ट कथन दिया गया है कि रासायनिक अभिक्रियाओं के समय किसी एक तत्व का परमाणु दूसरे तत्व के पर में नहीं बदलता है। कहता है कि रासायनिक जब रिएक्शन होता है उस टाइम पे एक तत्व और दूसरे परमाणु दूसरे तत्व के परमाणु हैं में नहीं बदलता है। सही बात है, जब रिएक्शन उस टाइम होता है तो किसी एक एलिमेंट जो है वो परमाणु के रूप में नहीं चेंज होता, परमाणु दूसरे तत्व के परमाणु में, दूसरे तत्व दूसरे एलिमेंट के परमाणु में नहीं चेंज होता है। ठीक है, बल्कि एक ही एलिमेंट में चेंज होता है। किसी रासायनिक अभिक्रिया में परमाणुओं के आपसी आबंध, परमाणु जो आपसी जो खिंचाव है वो टूटने या जुड़ने से नए पदार्थ का निर्माण होता है। ठीक है, तो क्वेश्चन आप समझ गए। कहता है उपरोक्त कथन में से कौन सा सही है? केवल एक, केवल दो, केवल एक या दोनों। केवल एक और आप तो समझाने से समझ ही गए होंगे, केवल एक और दो, दोनों, एक और दोनों सही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहता है किसी पदार्थ का अपचयन ऑक्सीडेशन होता है। किसी, अब ऑक्सीजन समझना है उपचयन किसको कहते हैं। कहता है जब किसी अभिक्रिया के समय, अभिक्रिया के समय किसी पदार्थ में ऑक्सीजन की वृद्धि तो उसका उपचयन, जब ऑक्सीजन की वृद्धि होगी तो क्या होगा, उपचयन, और जब ऑक्सीजन की ह्रास होगी तो अपचयन। ठीक है, तो इससे आपको आंसर क्लियर हो गया कि होगा ऑक्सीजन में वृद्धि हुई हो तो क्या हो जाएगा, उपचयन, और ऑक्सीजन में ह्रास हो तो क्या हो जाएगा, अपचयन। ठीक है, समझ गए होंगे। अब आगे है नेक्स्ट है ऑक्सीकरण माने ऑक्सीडेशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथन पर विचार किया। ऑक्सीडेशन जब होता है तो कुछ कथन दिए गए, इस पर आपको विचार करना है। कहता है कि इसके कारण चांदी के ऊपरी काली परत वो तांबे की ऊपरी हरी परत चढ़ जाती है, चढ़ जाती है। फिर दूसरा कहता है इसके प्रभाव से बचाने के लिए चिप्स की थैली में से ऑक्सीजन हटाकर इसमें नाइट्रोजन गैस भरी जा भरी जाती है। हाँ सही है, चिप्स में ऑक्सीजन हटाकर नाइट्रोजन भरी जाती है, इसलिए ताकि जो हर समय जो वो करे कड़क रहता है और जो हम खाते हैं। उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है? तो उपयुक्त कथनों में दोनों सही होगा, केवल एक तो एक भी, केवल एक भी सही है, दो भी सही है, तो इसके हिसाब से हो जाएगा, कथन के हिसाब से दोनों सही है। ठीक है, फिर आगे है आगे है फोर नंबर, चूने के संदर्भ में निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। चूने, चूने का क्या गुण है, चूना क्या होता है, तो कुछ कथन दिया गया। कहता है कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को चूना बिना बुझा हुआ चूना भी कहते हैं। सही है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को बिना बुझा चूना भी कहते हैं, ये कथन सही है, आप भी जानते होंगे। दूसरा कथन कहता है बुझे हुए चूने के लिए विलयन से दीवारों की सफ़ेदी, विलयन की दीवारों की सफ़ेदी करने पर दो तीन दिन बाद दीवारों पर कैल्शियम कार्बोनेट का निर्माण होता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है, कौन सा गलत है? ठीक है, तो इसका हम देखेंगे। इसका जो है केवल दो सही है। कहता है कि बुझे हुए चून, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड चूना या बिना बुझे हुए चूना भी कहते हैं, तो चूना नहीं कहते हैं, उष्मा निकलता है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जब बुझे हुए चूना में उष्मा उत्पन्न होता है, ठीक है। और बीजे बुझे हुए चूने के विलयन से दीवारों को सफ़ेदी करने पर दो तीन दिन बाद दीवारों पर कैल्शियम कार्बोनेट का निर्माण होता है। तो कैल्शियम कार्बोनेट जो होता है वो क्या होता है कि धीरे धीरे वायु की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड में धीमी गति की अभिक्रिया कर, इसीलिए जो है पेंट करने के बाद दो तीन दिन के बाद वो चूने में कलर में चमक आ जाती है। इसलिए ऑप्शन हो जाएगा आपका सही दो। कौन हो जाएगा? दो, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अब आगे है पांचवा, कहता है श्वसन रेस्पिरेशन रेसी रेस्पिरेशन निम्नलिखित में से कैसी अभिक्रिया है? कहता है संयोजी अभिक्रिया है, वियोजन अभिक्रिया है, ऊष्मा क्षेपीय अभिक्रिया है और ऊष्मा शोषी अभिक्रिया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऊष्मा क्षेपीय अभिक्रिया। तो कैसे? एक्सोथर्मिक रिएक्शन। कहता है जिन अभिक्रिया में, अब डिफिनेशन थोड़ा समझते हैं श्वसन का क्या है। कहता है जिन अभिक्रियाओं में उत्पादन के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी उत्पन्न हो, जब उत्पादन होता है और उससे ऊष्मा भी उत्पन्न होता है तो हो जाएगा ऊष्मा क्षेपीय अभिक्रिया। जिसमें उत्पादन के साथ ऊष्मा का निर्माण ना हो उसे ऊष्मा शोषी अभिक्रिया कहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से आपका ये आंसर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा कौन? ऊष्मा क्षेपी। ठीक है, ऊष्मा। थैंक यू. लाइक एवं सब्सक्राइब करें। So thank you.